दोस्तो ये कहानी दो ऐसे भाई बहन की है जो कि एक आइलेंड पे फस जाते हैं और दबा के खपा घप करते हैं जहां देखो वहाँ टपाटप टपाटप जंगल में पानी में समुंदर में टपाटप करते रहते हैं तो चलिए देखते हैं कि ये दोनों इस आइलेंड पे कै से सर्वाइब करते हैं मूवी की शुरुवात में हम दो भाई बहन को देखते हैं जो कि एक दूसरे के कजन्स हैं और अपने पापा के साथ अपने घर को छोड़ कर यूरोप जा रहे होते हैं उसी बोर्ट में पैडी नाम का एक नौकर भी खाना बनाने का काम करता था वहीं वो दोनों भाई बहन ये देख रहे होते हैं जो आज कल हम देखते हैं अभी पैडी उन्हें देख लेता है वो बोलता है वा बेटे मौच कर दी और उन्हें खुप मारता है तो एमलिन पैडी को रोपने लगती है अचानक उसी बोर्ट में आग लग जाती है और सभी लोग भागने लगते हैं, वही पैडी उन दोनों को लेकि एक बोट में बैट जाता है, जहां बोट तहते तहते बीट समंदर में आ जाती है, जिससे वो परेशान हो जाते हैं, अगली सुब़े जब उनकी आँख खुलती है, तो वो दोनों पैडी को जगाते हैं, और एक मौज ले रहे होते हैं इसके बाद पैडी रिचर्ड को जंगल में सर्वाइफ करना मतलब रहना सिखाता है कि एक आदमी एक सुंसान आयलेंट पे अकेले कैसे सर्वाइफ कर सकता है उसी राद पैडी को जोड से आह आह की आवास आ रही थी वोट कर देखता है कि वो आवास आयलेंट के दूसरे साइट से आ रही थी लेकिन अगली सुबह उससे रहा नहीं जाता वो उस साइट देखने चला जाता है जहां वो एक मास का तुकड़ा देखता है जिसे देखकर वो डर जाता है और रिचर्ड और एमलीन को पहाँ जाने से मना करता है उसी राद मैडी पीकर बच्चों के साथ इंजॉय करता है और पैडी फिल से नशे के हालत में आईलेंड के उस पार चला जाता है जैसे कि उसकी लोगाई वहां उसे दे रही हो जब सुबह होती है तो रिचर्ड पैडी को ढूढने लगता है वहीं वो पैडी को देखते देखते एक दूसर पर पहुच जाते हैं अब दीरे दीरे रिचर्ड और एमिलीन बड़े हो जाते हैं और एक दूसरे के तरफ बहुत एट्रेक्ट होते जा रहे थे जैसे भी मौका मिलता था तो वो काम करने लग जाते थे जो आजकर के लोग चाते अपनी बंदी से लेकिन उन दोनों को इतन से चाने के लिए कहती है उसके बाद रिचर्ड एमिलीन से पूछता है वो बलट कहां से आया था कोई चोट तो नहीं लगी ना तुमको जिस पर एमिलीन कहती है मुझे कुछ नहीं पता और यहीं से रिचर्ड को पता चलता है कि एमिलीन मुझसे बाते चुपाने लगी है और दूसरी तरफ एमिलीन रिचर्ट के प्यार में पागल होती जा रही थी, जैसे उसकी ततली हैंट पम लेने को तड़प रही हो, वहीं रिचर्ट की एक आदत बन चुकी थी जब भी एमिलीन नहाने जाती थी, तब वो उसको छुप छुप के देखता था, और रात को वो डिनर करके बहुत मस्ती करते थे, अगली सुबह एमिलीन जंगल में घूम रही होती है तब, उसे एक भयानक सी आवास आती है, जिससे सुनते सुनते हुए एक भयानक सी मूर्ती के पास पहुच जाती है, जिसमें से प्लरट निकलता है, ये देखकर एमिलीन वहाँ से डर कर भाग जाती है, और रिचर्ट को सब कुछ बताती है, जिससे सुनकर वो बहुत गुस्सा होता है, और कहता है कि अब की बार तुम कहीं गई, तो तुमारे टांगे तोड़ दूँगा, उसी रात एमिलीन को एक सपना आता है, जिसमें रिचर्ट समुद्र में डूब रहा होता है, और अचानक से उसकी आँख खुल जाती है, रिचर्ट को सामने देखकर, एमिलीन के प्यार में 500 गोडियों का प्यार आ जाता है, वही रिचर्ट भी अपने अफजार को कापो में नहीं कर पाता, और उसे किस करने वाला होता है, लेकिन एमिलीन उसे दूर करके उसे सुला देती है, सोजा मुनना सोजा, लेकिन जब काम इच्छा के सकती जाकती है न, तो बंदा बावला हो जाता है, रिचर्ट एमिलीन के पास रात में फिर से जाता है, तब ही एमिलीन जाग जाती है और उसे भगा देती है, जहां उन दोनों को कुछ पता नहीं होता, कि आखिर हम कर क्या रहे हैं, अगली सुबर रिचर्ट जंगल में घुम गे जाता है, तो एमिलीन कहती है कहां चला बे, तो रिचर्ट मन में सोचता है तुझे क्यों बताओं, तू तो देगी नहीं, लेकिन एमिलीन भी रिचर्ट के पीछे पीछे समुदर किनारे पहुँच जाती है, जहां वो हैंड़ पम नचा रहा था, उसे देखकर एमिलीन कहती है ये क्या कर रहे हो, तो रिचर्ट कहता है निकल यहां से रैप टे दूँगा खीच कर, और वो अपना मुलट का कर वहां से चली जाती है, एक दिन रिचर्ट समुदरों में एक शिप को आते हुए देखता है, जिसे देखकर वो घर पर भागते हुए आता है, दरअसल रिचर्ट ने संकेत देने के लिए लकडियों का ढ़ेट जमा कर रखा होता है, जैसे ही उन्हें कोई इंसान देखे वो लकडियों का ढ़ेट जला कर उन्हें बुला सके, रिचर्ड एमलीन से कहता है कि तुमने भी बोर्ट को देखा था, तुमने लकडिया क्यों नहीं जलाई, जिससे रिचर्ड गुसा हो जाता है, दोस्तों एमलीन यहां घुल मिल चुकी थी, उसका यहां से जाने का बिलकुल मन नहीं था, इसलिए उसने ऐसा किया, लेकिन रिचर्ड वापस आता है तब, तो वो उसका मजाग बना कर हस ले लगती है, वो कहती है मुझे पता है बेटा, तुम समुदर के किनारे क्या करते हो, तब रिचर्ड कहता है तेरी आहा भी निकाल दूगा और तेरी चीखे भी निकाल दूगा, तुम भी तो गलत काम करती हो पता है बेटा, बही आली नि रिचर्ड के सर पर नारेल टेकर मार देती है, जिससे वो बेहोश हो जाता है, अगले दिन अैमिले उसकी ब्यानत si मूर्ती को फूल चड़ाने जाती है, त्यूंकि वो उसके अपना गॉडञ बानती थी, और घर आ असका पैर एक जहरीली मचल पढ़ जाता है, जिससे वो काफी जाता बिमार हो जाती है। जब रीचरڈ को एमिली नहीं दिखती है, तो वो उसके पास जाता है, वो एमिलीन से पूछता है कि क्या हुआ, को एमिलीन कहती है कि कल घर आते टाइम, मेरा पैर एक जहरीरी मचली पढ़ गया था, जिससे मुझ पुरा लगता है वही एमलीन रिक्जट से कहती है तो मुझे उसी भयानक मूर्ति के पास ले चलो वो मुझे ठीक कर देगी उसकी बाद मानकर रिचट एमलीन को वही ले जाता है थोड़ी देर वही अराम करने से एमलीन ठीक हो जाती है जिससे रिचट बहुत खुश होता है वो दोनों एक दुसरे को कभी नहीं खोना चाते थे एक दिन हम जंगल में रिचर्ड और एमलीन को फूट खाते हुए देखते हैं जहां रिचर्ड एमलीन को उस नजर से देखता है जो उसे चाहिए था जिसके बाद तो वो अपने आप से कंट्रोल खो देता है और इस बार एमलीन भी फूल साथ देती है और दोनों दबा के घपा घप करते हैं और बस करते ही रहते हैं क्योंकि उससे पहले केला जो खा लिया था एक दिन रिचर्ड और एमलीन आपस में बात कर रहे होते हैं तो रिचर्ड बोलता है क्या बात है तुम मुझसे क्या चुपा रही हो? तो Emeline कहती है कुछ नहीं तो Richard कहता है बेटा मैं देख रहा हूँ तो मुझसे बादे चुपाने लगी हो तब Emeline कहती है यार मेरे पेट में बहुत दर्द और हल्चन सी होने लगी है लेकिन रीचर्ट को भी इस बारे में कुछ पता नहीं होता मैं बताती हूँ, बेटा दबाकर केले खाओ, जोर से टपको और 9 महने के सजा पाओ कुछ महीने बाद हम देखते हैं कि एमलीन का पेट और भी जादा बढ़ गया है वहीं रीचर्ट जंगल में घूमने जाता है, तो उसे वहाँ अपने जैसे आदिवासी दिखाई देते हैं जो एक इनसान की बली चड़ा रहे होते हैं, और वो वहाँ से डरकर जब भाग कर घर पर आता है तो वो एमलीन को एक बेबी के साथ देखता है, दरसल एमलीन अब मा बन गई थी वहीं उसका बच्चा बहुत रोता है, तो उन्हें लगता है कि इसको फूक लगी है और वो दोनों से फल खिलाने लगते हैं, लेकिन भला वो बच्चा फल कैसे खाए उसे तो ममी का मिल्क चाहिए, तभी एमलीन उसको गोद में ले लेती है और वो बच्चा एमलीन का मिल्क पिने लगता है, वहीं रीचर्ड एमलीन को आईलेंड की दूसरी तरफ जाने से सक्थ मना करता है और अब ये दोनों अपनी लाइफ में काफी खुश थे एक दिन रीचर्ड के पापा वहीं से शिपले कर जा रहे होते हैं और वो अपने दूइबीन से रीचर्ड को देखते हैं, जिसे लगता है कि ये कोई आदिवासी है और वो अपनी बोट को मोड कर चले जाते हैं वहीं रीचर्ड और एमिलीन ने भी उस बोट को देखा था लेकिन अब उनका मन वापस जाने से पदल चुका था इसके बाद रीचर्ड और एमिलीन पुराने आइलेंड पर जाते हैं जहां वो स्टार्टिंग में आये थे और अपनी पुरानी यादों को याद करते हैं वहीं उन दोनों का बेबी अब बड़ा हो चुका था वो एक जहरीली बेड को तोड़ कर बोट में डाल देता है और वहां से घर जाते टाइम रिचर्ट का बच्चा नाओ की पतवार को नीचे समुद्र में गिरा देता है एमलीन उस उठाने की बहुत कोशिश करती है लेकिन कोई फाइदा नहीं होता जब रिचर्ट उस पतवार को लेने जाता है तभी उसके पीछे एक शार्ट पढ़ जाती है जिसे बचाने के लिए एमलीन नाओ की दूसरे पतवार को भी शार्ट के तरफ बेग देती है और रिचर्ट पोर्ट में आ जाता है लेकिन उनके पास अब कोई रास्ता नहीं था कि वो तीनों समुद्रे से कैसे बहार निकले तब ही रिचर्ट के बेवी को भूख लगती है और वो वही बेर खा लेता है जिसे देखकर एमलीन काफी डर जाती है लेकिन अब क्या था वो देखकर ये दुनों डिसाइड करते है हम भी ये बेर खा लेंगे लेकिन वो देखते हैं कि बच्चे पे इस बेर का असर नहीं हुआ वो तो बस सो रहा था वही रिचर्ट के पापा बिच समुंदर में रिचर्ट के नाव देख लेते हैं और वो लोग वहाँ पहुचकर उन सभी को बचा लेते हैं और यहां ये मूवी खतम हो जाती है ऐसे ही और स्टोरी सुनने के लिए हमारे पेच को लाइक करें